जय श्री कृष्णा। आइए जानते हैं ganga saptami kab hai, इसका शुभ मुहूर्त क्या है, पूजा की संपूर्ण विधि, धन प्राप्ति के अचूक उपाय एवं इसका महत्व। धर्म शास्त्रों के अनुसार बैसाख शुक्ल सप्तमी तिथि को माँ गंगा स्वर्ग लोक से शिव जी की जटाओं में पहुंची थी, इसलिए इस दिन को गंगा सप्तमी के रूप में मनाया जाता है। इस वर्ष गंगा सप्तमी का पर्व मंगलवार 18 मई 2021 को मनाया जाएगा। इस दिन गंगा मैया के पूजन एवं स्नान से रिद्धि सिद्धि यश सम्मान की प्राप्ति होती है तथा समस्त पापों का क्षय होता है। मान्यता है कि इस दिन गंगा पूजन से ग्रहों के अशुभ प्रभाव कम होते हैं। मान्यता है कि जीवनदायिनी गंगा में स्नान, पुण्यशिला नर्मदा के दर्शन और मोक्षदायिनी शिप्रा के स्मरण मात्र से मोक्ष मिल जाता है। ganga saptami गंगा मैया के पुनर्जन्म का दिन है, इसलिए इसे कई स्थानों पर गंगा जयंती के रूप में भी मनाया जाता है। इस दिन किया गया दान कई जन्मों के पुण्य के रूप में मनुष्य को प्राप्त होता है। ऐसी मान्यता है कि वैशाख मास की शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को मां गंगा का अवतरण हुआ था। ऋषि भगीरथ की कठोर तपस्या से प्रसन्न होकर गंगा धरती पर आई थी। गंगा जल के दिव्य प्रयोग से आप आरोग्यता और धन का वरदान पा सकते हैं। ganga saptami पर गंगा नदी में आस्था की डुबकी लगाना बेहद शुभ माना जाता है, लेकिन कोरोना के इस संकट काल में ऐसा करना मुमकिन नहीं होगा, इसलिए आप घर में बाल्टी में थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर स्नान करें। माँ गंगा की अनुकंपा आप पर बनी रहेगी। ganga saptami पर धन के लिए करें ये उपाय। ganga saptami पर चांदी या स्टील के लोटे में गंगा जल भरकर उसमें पांच बेल पत्र डाल लें। कोशिश करें कि इस दिन सुबह या शाम घर से नंगे पैर निकलें। भगवान शिवलिंग पर एक धारा से यह गंगा जल नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए अर्पण करें। ऐसा करते हुए भोले बाबा को बेलपत्र भी अर्पण करें। इन उपायों को करने से घर में धन धान्य की वृद्धि होने के साथ व्यक्ति को रोजगार के नए अवसर भी मिलेंगे।
गंगा सप्तमी का शुभ मुहूर्त। गंगा सप्तमी मंगलवार 18 मई 2021 को दोपहर बारह बजकर बत्तीस मिनट से शुरू होकर बुधवार 19 मई 2021 को दोपहर बारह बजकर पचास मिनट तक रहेगी। इस बार कोरोना महामारी के चलते पवित्र गंगा नदी में स्नान करना संभव नहीं है। ऐसे में आप घर में ही सूर्योदय से पूर्व नहाने के पानी में कुछ बूंदे गंगा जल का डालकर स्नान करके पुण्य लाभ कमा सकते हैं। स्नान करते समय स्वयं श्री नारायण द्वारा बताए गए मंत्र ओम नमो गंगाय विश्वरूपिणे नारायणे नमो नमः का स्मरण करने से व्यक्ति को परम पुण्य की प्राप्ति होती है। इसके बाद उत्तर या उत्तर पूर्व दिशा में गंगा मैया का ध्यान करते हुए पुष्प अर्पित कर दीपक प्रज्वलित करके माँ की आरती करें। स्नान के बाद गंगा माँ की प्रतिमा का पूजन करें। इस दिन यदि आप भगवान शिव की आराधना करते हैं तो यह भी बहुत फलदायी मानी जाती है। गंगा सप्तमी के दिन दान पुण्य करने से भी फल मिलता है। ओम नमो भगवती हिली हिली मिली मिली गंगे माँ पावय पावय स्वाहा। ganga saptami ki katha पढ़ने या सुनने के बाद किसी भी रूप में गरीबों की सहायता अवश्य करें। दान देने के बाद गाय को भोजन अवश्य कराएं, क्योंकि गाय में सभी देवी देवताओं का वास माना जाता है। गंगा सप्तमी के दिन भगवान विष्णु और भगवान शंकर की भी विधिवत पूजा की जाती है। भगवान शंकर का गंगा जल से अभिषेक करने पर शिव जी और गंगा मैया की कृपा प्राप्त होती है। मान्यता है कि गंगा मैया के पावन जल के छींटे मात्र शरीर पर पड़ने से जन्म जन्मांतर के पाप दूर हो जाते हैं। गंगा पूजन व स्नान करने से लौकिक व पारलौकिक सुखों की प्राप्ति होती है। पाप नाशनी, मोक्ष प्रदायिनी एवं सरिता श्रेष्ठ गंगा मैया भारत की ही नहीं वरन विश्व की परम पवित्र महानदी है। ऋग्वेद, अथर्ववेद, रामायण, महाभारत एवं अन्य धर्म ग्रंथों में मोक्ष प्रदायिनी गंगा मैया का यशोगान मिलता है। इनमें सर्वाधिक प्रचलित मान्यता गंगा जी के श्री हरि विष्णु के पैर के अंगूठे से निकलने की है।
गंगोत्पत्ति से जुड़ी एक कथा पद्म पुराण के अनुसार आदिकाल में ब्रह्मा जी ने सृष्टि की मूल प्रकृति से कहा, हे देवी, तुम समस्त लोकों का आदि कारण बनो, मैं तुमसे ही संसार की सृष्टि प्रारंभ करूंगा। ब्रह्मा जी के कहने पर मूल प्रकृति गायत्री, सरस्वती, लक्ष्मी, उमा देवी, शक्तिवीजा, तपस्विनी और धर्मद्रवा इन सात स्वरूपों में प्रकट हुई। इनमें से सातवीं परा प्रकृति धर्मद्रवा को भी सभी धर्मों में प्रतिष्ठित जानकर ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल में धारण कर लिया। राजा बलि के यज्ञ के समय बामन अवतार लिए, जब भगवान विष्णु का एक पग आकाश एवं ब्रह्मांड को भेद कर ब्रह्मा जी के सामने स्थित हुआ, उस समय अपने कमंडल के जल से ब्रह्मा जी ने श्री विष्णु के चरण का पूजन किया। चरण धोते समय श्री विष्णु का चरणोदक हेमकूट पर्वत पर गिरा। वहां से भगवान शिव के पास पहुंचकर यह जल गंगा के रूप में उनकी जटाओं में समा गया। गंगा बहुत काल तक शिव की जटाओं में भ्रमण करती रही। शास्त्रों में उल्लेख मिलता है कि स्वर्ग, नदी, गंगा, धरती, मृतलोक, आकाश, देवलोक व रसातल, पाताल लोक को अपनी तीन मूल धाराओं भागीरथी, मंदाकिनी और भोगवती के रूप में अभिसंचित करती हैं। ganga saptami की आरती और कथा आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी, साथ ही उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उन्हें भी अवश्य सुने। ऐसे और वीडियो के लिए हमारे चैनल भक्ति गाथा को जरूर से सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।